अब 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 आप सारे लोग खेरियत से होंगे आज किस लेक्चर के इंदर हम बात करेंगे कि हमने complete विक्स जो है वो सीख लिया है एक एक ओप्शन हम मैंने डिटेल के इंदर आप लोगों के साथ लेकिन अब उसको सीखने के बाद हम next क्या करें और क्या कर सकते हैं क्या opportunities हैं हमारे लिए तो उस सारी चीजों के बात कर सकते हैं तो देखें विक्स के जरीए आप किसी भी की website जो है वो बना सकते हैं अब आप किस तरह से opportunities ढूंड़ेंगे अपने लिए clients ढूंड़ेंगे तो इसके काफ सारे methods हैं पहले methods के अंदर हम बात कर लेते हैं आप local clients को local businesses को approach कर सकते हैं कि वो आपको अपकी website बनाने के लिए आपको budget दें आपको हायर करें तो आप क्या सकते हो कि विक्स developer designer और मैं आपके लिए website बना के दे सकता हूं दूसरा option यह आ जाते हैं आप लोगों के पास कि आप social media के उपर जो है posting कर सकते हैं और जिन लोगों को ज़रूरत है website design करवाने की उन को आप अपने services offer कर सकते हैं तीसरा option लिंक भी जो है बहुत specifically उसका जो है option है जहां पे different जो है आप अपने services offer कर सकते हैं वहाँ पे different लोग हायर करते हैं different designers को विक्स designer को वर्डप्रस designer को वहां पे आप अपना CV के आप सब्मेट कर सकते हैं उसके इलावा हमारे पास local sites जिस तरह पाकिस्तान के अंदर rosy.pk है या indeed.pk है indeed.com तो इनके उपर जा कि आप अपना जो है portfolio submit कर सकते हैं उसके इलावा जो सबसे popular और सबसे important method है जिसको मैं आपको कहूंगा कि वह आपको जरूर try करना चाहिए तो वो है freelancing platforms उन freelancing platforms के अंदर हमारे पास आ जाता है fiver upper group freelancer.com people per hour इस तरह के काफी सारे option मुझूद है अगर आप एक beginner हैं और आपको freelance platforms का idea नहीं है तो आपको fiverr से start करना चाहिए fiverr के element मैंने complete dedicated training बना के दी हुई है आप उसके अंदर जाके enroll कर सकते हैं और आपको उसके अंदर complete strategies कि किस तरह से आप अपना fiverr के उपर account create कर सकते हैं इस तरह से आप अपना geek rank करके अच्छे clients ले सकते हैं वो complete चीज़े मैंने वहां पर आप लोगों को step by step बताई हुई है तो आई होप आपको समझ आई हो कि आपके पास काफी सारी opportunities है मजीद मैं आपको कुछ laptop screen पर आके दिखा देता हूं अगर मैं आप फाइवर के उपर जाओं और यहां पर मैं आपको दिखा दूँए एक विक्स डिजाइनर जो विक्स website designer है वो किस तरह से कितने कितने चार्ज कर रहा है क्या प्राइजिंग ले रहा है तो यहां पर देखें अगर मैं सर्च कर लेता हूं विक्स website design तो different लोग विक्स website designing की services प्रोवाइड कर रहे हैं यहां पर देखें अगर मैं इनको open करूं ताबिशली टॉप web designer और इनको open कर लूं यह हम थोड़ा सा नीचे आ जाएं और इनकी website भी open कर लें इनका gig भी open कर लें अब यह किस तरह से बनेंगे किस तरह से होगा वो सारी चीज़ मैंने ट्रेनिंग के अंदर describe की हुई है तो मजीद यहां पर देखें यह इसका अगर मैं open करूं गी I will create विक्स website design यहां पर देखें यह सिंगल पेज डिजाइन करने के नाइंटीन थाउजंड पीक्यार ले रहा है और यहां पर अगर स्टेंडर पे आएं तो इसके जो पैकेजिस हैं वो डिफ्रेंट है 37,000 5 pages की website जो कि हमने बहुत ही detail के अंदर सीखिया कि किस तरह से आप बना सकते हैं तो it's not a big deal आप बना सकते हैं उसके बद 74,000 यह चार्ज कर रहा है जिसके 10 pages होंगे अब 10 pages के अंदर home about us, contact us, booking, इसके लावा services, packages, product page तो यह सारी चीज़ें हो सकते हैं जो भी client की requirement होगी तो देखें यह कितना अच्छा चार्ज कर रहे हैं तो आप भी इसी तरह से profile बना के अपना जो है services को sell out कर सकते हैं यहां पर अगर हम देखें इसको तो यहां पर देखें इन भाइस आपने भी एक अच्छे service दियो है 19,000 उसके बाद 37,000 61,000 इस चार्ज कर रहे हैं 10 pages की website जिसक इसकी website design करके देने के लिए और similarly यह फिर से open हो गए हैं यहां पर देखें ठीक है यह भी अच्छे खासा चार्ज कर रही हैं और यहां पर देखें 19,000 37,000 69,000 तो काफी अच्छा खासा आप भी इस तरह से कमा सकते हैं Wix को use करते हैं और different websites design करके अपने client को देख सकते हैं औ आपको समझ आई होगी मिलते इंशाला नेक्स लेक्चर अगें देल दनीप लर्मी कीप एक्स्प्लोरीं अलाहाफेज